Hello everyone, welcome back to edu-mania। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं जिसका नाम है how to clear D E Shaw online assessment test for associate software engineer. तो बेसिकली कुछ टाइम पहले मैंने भी इस D E SHaw के रिक्रूटमेंट ड्राइव का पार्ट था जिसमें मैंने ऑनलाइन टेस्ट को क्लियर किया था। तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि कैसे मेरे इंटरव्यू, मेरे Online Assessment के एक्सपीरियंस से कि कैसे आप लोग उसे क्लियर कर सकते हो। कुछ Tips and tricks मैं बताऊंगा और ऑलरेडी बहुत सारे लोगों ने मुझे ऑलरेडी मेल्स के थ्रू कांटेक्ट कर रखा है जिससे मैं कुछ Tips and tricks भी बताता हूँ। वो Tips and tricks क्या है मैं अभी बताने की उसे कोशिश करूंगा और बहुत सारे रिसोर्स भी हैं वो आप मेरे से कैसे ले सकते हो, जिस रिसोर्स को फॉलो करके मैंने Online Assessment जो कि D E SHaw की तरफ से Associate financial researcher के लिए था उसे मैंने कैसे क्लियर किया था। इसके अलावा मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो भी बना रखा है कि online my interview, my online test experience of D E SHaw for associate researcher, financial researcher के लिए। तो इसका भी लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर आई बटन पे आप लोगों को दिख रहा होगा, तो उसके थ्रू आप लोग पहले उस वीडियो को देख ले जिससे आप लोगों को ऑनलाइन टेस्ट के पैटर्न के बारे में काफ़ी इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। तो इस वीडियो में बेसिकली मैं अपने इंटरव्यू एक्सपीरियंस के बेसिस पे आपको कुछ चीज़ें बताना चाहता हूं जिसकी मदद से आप लोगों को उस ऑनलाइन टेस्ट को क्लियर करने में सहायता मिले। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं आ, अपने इंटरव्यू एक्सपीरियंस के बारे में। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यदि हम लोग बात करें तो आप लोगों को जैसे मेरे पीछे दिख रहा होगा, मैंने एक सबसे पहले एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया था D E SHaw के Online Assessment टेस्ट के बारे में, जिसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर अभी आई बटन पे दिख रहा होगा। इसके अलावा यहाँ पे मैंने इसमें हर एक चीज़ को बताया था कि कैसे आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस होता है, फिर जब आपका क्रेडेंशियल आ जाता है तो ऑनलाइन टेस्ट का पैटर्न क्या-क्या होता है। तो यहाँ पे इस वीडियो में मैंने काफ़ी अच्छे से उसे एक्सप्लेन कर रखा है, तो मैं वो यहाँ पे नहीं करने वाला। यहाँ पे मैं कुछ बेसिक बातें उसके अलावा बताने वाला हूँ जो मैंने उस वीडियो में कवर नहीं किया था। उस वीडियो में बेसिकली मैंने सिर्फ अपने एक्सपीरियंस को बताया था। यहाँ मैं अपने एक्सपीरियंस को एनालाइज करके मैं बताने वाला हूँ कि कैसे आप लोग उसे क्लियर कर सकते हो, क्योंकि जिस टाइम पे मैंने अपने उस एग्जाम को क्लियर किया था उसके बाद मेरे को लगा था कि जब मेरा सेकेंड राउंड इंटरव्यू कॉल आएगा तो मैं उसे बताऊंगा, but unfortunately I could not make for the interview. But online test मैंने कैसे क्लियर किया था वो आज मैं इससे, इसमें इस वीडियो में बताने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पे जैसे आप लोगों को पैटर्न दिख रहा होगा तो यहाँ पे दिख रहा होगा आपको चार सेक्शन होते हैं basically, logical reasoning, reading, comprehension, data interpretation and computer basics. तो एक एक करके सभी के बारे में बात करते हैं। तो लॉजिकल रीजनिंग में टोटल पांच क्वेश्चंस होते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली जो आपके क्वेश्चंस होते हैं वो पैटर्न से रिलेटेड होते हैं कि मीन्स आप लोगों को सात या आठ, एक nine three to three matrix का एक कॉलम रहेगा जहां पे आठ फिगर आपको दिए रहेंगे और नौवां फिगर पे क्वेश्चन मार्क लगा होगा। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। या फिर लॉजिकल में आप डायरेक्शन वाले क्वेश्चंस आप उसे कर सकते हैं, उससे एक दो क्वेश्चन शायद थे। इसके अलावा टाइम एंड वर्क से एक बेसिक क्वेश्चन है, मींस बहुत ज़्यादा आपको डीप में जाने की जरूरत नहीं है, बट यदि आपने बस टॉपिक्स के बेसिक क्वेश्चंस कर रखे हैं तो ये लॉजिकल सेक्शन आपसे वहां पे आसानी से हो जाएगा। तो बेसिकली इसमें एक पैटर्न मैचिंग क्वेश्चन था, ब्लड रिलेशन का एक क्वेश्चन हो सकता है, टाइम एंड डिस्टेंस का एक रिलेशन हो सकता है और डायरेक्शन से रिलेटेड एक क्वेश्चन हो सकता है, एंड टाइम एंड वर्क से रिलेटेड एक क्वेश्चन हो सकता है। तो ये सभी कुछ टॉपिक्स हैं, तो जिसपे आप लोगों ने यदि बेसिक मेहनत भी कर रखा है तो वो आप इस पांच क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर लोगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहे क्योंकि लास्ट में मैं बताने वाला हूँ कि रिसोर्स कौन कौन से जिससे मैंने फॉलो किया था and those resources help me a lot to clear this round. तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं दूसरा टॉपिक जो कि आप लोगों को यहाँ पे रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का दिख रहा होगा। तो यदि आपकी इंग्लिश ठीक ठाक है, मीन्स आप थोड़ा भी इंग्लिश समझते हो, तो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन काफी ईजी था। एक पैराग्राफ दिया गया था जिसके बेसिस पे पांच क्वेश्चन थे, तो टोटल यहाँ पे आप लोगों को दो पैराग्राफ मिलेगा और ये पैराग्राफ काफी हल्के लेवल का होता है, इजी होता है, इसे आप लोग मॉडरेट भी नहीं कर सकते, इजी टू मॉडरेट के बीच का होता है। तो आप लोगों को बस एक बार ध्यान से पढ़ना है और उसके बेसिस पे एक बार अगर आप कॉम्प्रिहेंशन वाले उस पैराग्राफ को समझ जाते हो तो पांच के पांच क्वेश्चंस आप यूं बना लोगे। एक या दो मिनट आप लोगों को लगेगा, आप लोग आसानी से इस टेन क्वेश्चंस को सॉल्व कर लोगे। तो इसमें भी मैं एक रिसोर्स इसमें प्रोवाइड करूंगा, मेरे पास एक पीपीटी है वो मैं अभी दिखाने वाला हूँ, पीपीटी नहीं वर्ड फाइल है उसे मैं दिखाने वाला हूँ। तो उसके थ्रू आप लोग अगर वो भी करोगे तो आपको एक बेसिक आइडिया लग जाएगा और एक बार आपको अगर पैराग्राफ समझ में आ जाता है तो काफी आसानी से आप लोग उसे क्लियर कर सकते हो, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। तो ये बात हो गई रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के बारे में। यहाँ पे आप लोगों को दो पैराग्राफ मिलेंगे जिसमें पांच पांच क्वेश्चंस के होंगे और वहां पे बेसिकली इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं A B C D E F या फिर छह बंदे मान लो, पांच बंदे मान लो। तो ऐसा कुछ रहता है कि यदि ए मुंबई में रहता है तो वो कुछ बीटेक का कोर्स कर रहा है, सी अगर पटना में रहता है तो वो किसी और चीज़ का कोर्स कर रहा है। तो इस तरह से कुछ आप लोगों को एक आइडिया दे देंगे, फिर लास्ट में पूछेंगे कि सी कौन सा आ, कोर्स कर रहा है या फिर जो मुंबई में रहता है वो कौन सा कोर्स कर रहा है। इस तरह के कुछ बेसिक आइडिया होता है। तो एक बार यदि आप ढंग से उसे पढ़ लो, पांच मिनट यदि आप अपने पैराग्राफ को पढ़ने में निकाल दो तो डेफिनेटली मैं गारंटी लेता हूं कि आप लोग उसे आसानी से सॉल्व कर लोगे। और पहली बात, जितने भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे होंगे जो 2021 या फिर 2022 बैच के होंगे, मैं उन्हें बता दूं Online Assessment काफी इजी होता है। तो इतना ज्यादा हैक्टिक सिचुएशन बनाने का जरूरत नहीं है, इतना ज्यादा प्रेशराइज करने का जरूरत नहीं है खुद को कि D E SHAW इतने अच्छे पैकेज के लिए आती है। डेफिनेटली पैकेज पता ही होगा आप सभी को, मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। तो पैकेज काफी अच्छा होता है, इसका मतलब ये नहीं कि एग्जाम बहुत ज्यादा टफ होगा। इसके अलावा आपका इंटरव्यू टफ हो सकता है, बट ये Online Assessment काफी इजी होता है। तो इस वीडियो में मैंने जो आपको ये दिख रहा होगा, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस वीडियो में मैंने काफी अच्छे से बताया कि पहले राउंड के बाद दूसरा राउंड क्या होता है, उसे मैं अभी भी डिस्कस करूंगा। तो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के बारे में इतना काफी है। तीसरा आता है data interpretation. Data interpretation DI का जो क्वेश्चन होता है वो बहुतों को बहुत टफ लगता है, बट।
सच में मैं बता रहा हूं that is the most easy part of this section. इस सेक्शन का सबसे इजी पार्ट आपका डीआई था। एक बेसिक ग्राफ दिया हुआ था और बेसिक कैलकुलेशन आपको करना था कि तो 2007 में ग्राफ दिया हुआ है, 2009 में ग्राफ दिया हुआ है, तो कह रहे हैं कि 2009 में यदि मान लो 66% था और 2010 में वो 70% हो गया या फिर 80% हो गया, तो कह रहा है कि 2009 के रिस्पेक्ट में 2010 में कितने परसेंट का ग्रोथ हुआ। इस तरह के बेसिक क्वेश्चंस आपसे पूछे गए थे, यानी कि मेरे से पूछे गए थे जब मेरा एग्जाम था Online Assessment, ठीक है। तो बहुत इजी सेक्शन था, डीआई से आपको डरना नहीं है, आपको बस ग्राफ एक बार अच्छे से देख लेना, 2 या 3 मिनट आपको टाइम देना है ग्राफ पे। बेसिक जो भी इंफॉर्मेशन आपको ग्राफ में दिखेगी वो आपको नोट कर लेना, और मैं, मैं गारंटी लेता हूं इस 5 क्वेश्चंस में आपको 2 मिनट से ज्यादा नहीं लगने वाले। तो I think total 30 questions होते हैं जिसमें आप लोगों को 45 मिनट का टाइम दिया जाता है। तो यदि आप लोग ध्यान से टाइम लगाओगे तो मोर देन 25 मिनट्स नहीं लगने वाले, means with in 25 to 30 minutes आप कंप्लीट कर लोगे इन सेक्शंस को। ये मेरी गारंटी है। जब मैंने कर लिया था, जो कि मेरा काफी कमजोर था उस टाइम पे, तो when I clear this round तो डेफिनेटली आप लोग, और जो रिसोर्सेज मैं देने वाला हूँ डेफिनेटली वो भी हेल्प आपको काफी हद तक करेंगे। अब आ जाता है कंप्यूटर बेसिक्स पे। मेरे को अप्रॉक्स मोर देन अभी तक, अ, रिसोर्स के रिगार्डिंग या फिर Tips and tricks के रिगार्डिंग मेरे पास मोर देन 50 मेल्स आ चुके हैं। उसे मैंने रिप्लाई विद इन आवर करता हूँ, हर एक को रिप्लाई। इसके अलावा उन 50 में से मोर देन 20 ऐसे हमारे व्यूअर 2021 या फिर 2022 वाले थे, उन्होंने मुझसे पूछा था कि भैया आखिर कंप्यूटर बेसिक्स में कितने क्वेश्चंस होते हैं या फिर किस तरह के क्वेश्चंस होते हैं।
तो जितने भी थे या
तो मैं बता दूं, कंप्यूटर बेसिक्स डाटा इंटरप्रिटेशन के बाद, डीआई के बाद सबसे इजी राउंड होता है या फिर इजी सेक्शन होता है आप कह लो, क्योंकि इसमें बहुत बेसिक बेसिक क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कंप्यूटर में, जो आप लोग 3 4 5 में पढ़ते होंगे उसके रिगार्डिंग कुछ क्वेश्चंस होते हैं और कुछ जनरल अवेयरनेस होते हैं। जैसे कि मेरे से क्वेश्चन पूछा गया था कि बिंग जो कि एक सर्च इंजन है वो किस कंपनी या फिर कौन से कंपनी का पार्ट है या फिर किसका प्रोडक्ट है। तो वहां पे गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, अमेजॉन और एक रेड हैट I guess वो ऑप्शन था। तो इस तरह के कुछ बेसिक क्वेश्चन आपसे पूछा जाते हैं। इसके अलावा इसे मैं, आ, इजी इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि इसका डायरेक्ट आंसर आप लोगों को गूगल पे भी मिल सकता है। आप लोग गूगल नहीं करना है, ईमानदारी से देना है, अपने एबिलिटी पे एग्जाम देना है। बट if यदि आप करते हो और नहीं पकड़ाते हो तो then ये आपका लक है, बट गूगल में भी इसके बहुत सारे आंसर मिल जाते हैं, ठीक है। तो ये सभी चारों सेक्शन हो गए, logical, reading, comprehension, data interpretation और कंप्यूटर बेसिक से रिलेटेड। तो इससे आप लोगों को किस तरह के क्वेश्चंस मिलेंगे, कैसे आपको उसका आंसर देना है और क्या डिफिकल्टी लेवल होगा, I think अब ये आपको क्लियर हो गया होगा और ये आपको मदद करेगा आपके ऑनलाइन टेस्ट को क्लियर करने में। इसके बाद हम लोग बात करते हैं कि मैंने कहाँ से तैयारी किया था और वो रिसोर्सेज कौन से है मेरे पास जहाँ से मैंने इसे तैयारी किया था। तो आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा होगा D E SHaw कंटेंट, तो यहाँ पे आप लोगों को बहुत सारे कंटेंट आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएंगे, यहाँ पे मेरे पास है। तो इसे पाने के लिए आप लोगों को क्या करना है, तो इसे पाने के लिए आप लोगों को सबसे पहले आप लोगों को हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहाँ पे हम लोगों का ईमेल आईडी आप लोगों को मिलेगा edumania Y T ten at the rate Gmail dot com. आपने उसे कॉपी करना है। उसके बाद हमारे चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है, क्योंकि हर एक सब्सक्रिप्शन का नोटिफिकेशन हमारे पास आता है। तो PLEASE जब आप लोग इतना मेहनत करोगे तो एक सब्सक्राइब का बटन भी क्लिक कर देना और बेल आइकन दबा लेना। आपको सब्सक्राइब करना है, देन आप लोगों को उस मेल आईडी पे मेरे को मेल करना है और वहां पे आप टाइटल कुछ भी लिख देना regarding resource related to D E Shaw या फिर D E Shaw material needed, कुछ भी रिसोर्स कर, ये कर देना, टाइटल दे देना, बट D E Shaw मेंशन करना मत भूलना, ठीक है। इसके अलावा और भी कुछ आप कहना चाहते हो तो आप लोग मुझे मेल में कह सकते हो। और जिनको भी रिसोर्स चाहिए वो PLEASE मेल कर देना, क्योंकि मेल में मैं सिर्फ ये रिसोर्स नहीं दूंगा, कुछ ऐसे Tips and tricks भी बताऊंगा जो मैं यहाँ पे इस वीडियो में पब्लिकली आपको नहीं बता सकता, ठीक है। तो वो सभी कुछ चीजें आप लोगों को वहां पे मिलेगी। तो PLEASE यदि आप चाहते हो D E SHaw को क्लियर करना तो एक बार इसे भी ट्राई कर लेना। मैंने क्लियर किया था तो I guess आप सभी इसे क्लियर कर सकोगे। और PLEASE यार जब आप लोग इतनी मेहनत करोगे, डिस्क्रिप्शन में जाके हमारे मेल आईडी को कॉपी करोगे, फिर अपने जीमेल पे जाके पेस्ट करोगे, फिर मैं मैसेज करोगे, तो इतना कर रहे हो, फिर आपको इसके अकॉर्डिंग रिस्पॉन्स भी मिलेगा, तो यार एक सब्सक्राइब करना बनता है, तो PLEASE सब्सक्राइब कर दें। इसके अलावा आई बटन में बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिंक आपको मिलेंगे, आई बटन में आप लोग इसे चेक कर लेना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आप लोगों को बहुत सारे इंपॉर्टेंट लिंक मिलेंगे, अदर इंपॉर्टेंट या फिर अदर इंपॉर्टेंट लिंक्स या नोटिफिकेशन लिंक के नाम से एक सेक्शन बना होगा, वहां पे बहुत सारे लिंक आप लोगों को मिल जाएंगे। तो ये सभी चीजें थी। इसके अलावा आप लोग हमारे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, वीडियो को देख के ऐसे ही चले जाते हो, तो यार ऐसा मत किया करो, बहुत मेहनत लगती है इस तरह की वीडियो लाने में, तो PLEASE सपोर्ट दिखाओ। और एक इंपॉर्टेंट बात, जो हर एक यूट्यूबर का पहला स्टेज होता है, पहला माइलस्टोन होता है, जो हर एक कोई जब यूट्यूब स्टार्ट करता है, जो एक पहला लेवल होता है जहां पे वो पहुंचना चाहता है, I am very close to that level, तो PLEASE सब्सक्राइब करें, क्योंकि बहुत कम सब्सक्रिप्शन की जरूरत है। तो PLEASE सब्सक्राइब करके उस जो पहला माइलस्टोन आप लोगों को सबको पता होगा उसे मैं छू लूं जल्द से जल्द, तो आपके सपोर्ट के साथ ही वो हो सकता है। तो यदि मैं इतना मेहनत कर रहा हूं तो PLEASE वो कर दें। इसके अलावा मैं इसलिए भी कह रहा हूं क्योंकि यूट्यूब पे D E SHaw के रिगार्डिंग जितने भी सोर्सेस हैं, मटेरियल्स है या अपडेट है, वो सिर्फ edu-mania पे आपको मिलेगा, आप सर्च करके देख सकते हो। तो क्योंकि हमारे चैनल को ही या फिर मैंने ही बस उसे कवर कर रखा और किसी ने इतने डिटेल में उस पर वीडियो नहीं बनाया है, इतने सारे वीडियो नहीं बनाए हैं, तो PLEASE जब इतने सारे रिसोर्सेस आपको फ्री में मिलेंगे और ये सात आठ कंटेंट जो मैंने पेड खरीदे वो आपको फ्री में मिलेंगे, तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, ताकि बहुत से बहुत ज्यादा लोगों को इसके बारे में पता चले। तो रिसेंटली यहाँ पे मेरे को बहुत सारा नोटिफिकेशन मिल रहा था, मेल आ रहा था D E SHaw के रिगार्डिंग, तो मैंने सोचा एक डेडिकेटेड वीडियो इस पे बना ले कि कैसे I clear that online test assessment for associate financial researcher, तो आप लोग भी उसे क्लियर कर लो। तो I think ये वीडियो कहीं ना कहीं आपको एक बेसिक आइडिया मिलेगा कि कैसे आप लोग ऑनलाइन टेस्ट को क्लियर कर सकते हो। और जितने भी व्यूअर ये इस वीडियो को देख रहे हो उसे बता दूं, ऑनलाइन टेस्ट काफी आसान होता है, तो उतना ज्यादा प्रेशर नहीं बना लेना कि कैसे क्लियर होगा या कैसे नहीं होगा, बहुत आसान होता है, बिलीव मी।
और मैं बता दिया हूँ कि रिसोर्स चाहिए तो आपको क्या करना है, सब्सक्राइब वगैरह सभी चीज़ आप कर देना, इससे हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। एक लाइक कर दो यार, लाइक से आपका कुछ जाना नहीं है, बट एक एक लाइक, एक एक subscription matters a lot to us, सच में बता रहा हूँ बहुत मैटर करता है, तो PLEASE वो सभी काम कर दें। इसके अलावा मेरे ऑनलाइन टेस्ट के जो एक्सपीरियंस था उस वीडियो को भी जरूर से देखें, क्योंकि उसमें आपको बहुत अच्छा आइडिया मिलेगा। इसके अलावा ये मेरे वेबसाइट का लिंक है, आप लोग यहाँ पे आके भी उसे, ये स्टडी फोकस, ये मेरा वेबसाइट है, आप लोग यहाँ पे आके इसी डिटेल में पढ़ सकते हो। तो ये सभी चीज़ें हो गई। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसके अलावा कोई डाउट हो तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। एंड uh, चलिए मिलते हैं कैसे जॉब अपॉर्चुनिटी के साथ या फिर नोटिफिकेशन के साथ अगले वीडियो में। लाइक कर दे, सब्सक्राइब कर दें। Lastly thanks for watching.